तो हलो फेंस कैसे आए आप सब यार आप बढ़ी आई होगे और यार आप लोग को ऐसा देखे लगड़ा हो कि मैं अभी कहां पर हूँ नो पर अच्छा तो दो मैं बता दुआ को कि हम आचुके है वाराँ नाले हैं इस जीला वारांसी यहां टो में हम लोग बованस्यание फैस कि उपके एहां लगे वगला गारैं च्रौ कि दो बढ़ा दो कि में कारत में नहीं हूं नहिंगा नाम पहले सान अप कर जया गया अच्छा वरांसी में नहीं तो हमें फ्रेंट्स आय थे हम घुमने और फिस करण फ्रेंट्स आये हुए हैं यहां पर हुमने के लिए विन आपको बताओंगा और यहां में आया था वेलिट यहाँ पर है ठीक है तो मुझे लगए स्थी होगा लेकिंक यहां दो रूपर आप दे होगा लेकिन और आप तो पता नहीं था है वैसे बहने इस्टेसन पर अशा नहीं है बर तक मैं गया हूँ बाकि मुझे नहीं पता और यहां पैसा रूल है चलिए कोई बात भी पैसा देंगे तो यहां पे स्वच्छी लोग यहां पर गंदीगी होती है उस पैसे से यहां पर जो है व्रेंट साफ समय उती है चलिए कोई बात भी जोड़ पर ले लें बट फिरंड्स अभी हम लोग है यार इस्टेशन में और मैं बता दो आपको कि यहां का इस्टेशन इतना बड़ी आया है कि इस बाज़ा है है कि मैं इसे आया तो नहीं हूँ पहली बर यहां पर आया हूँ विश्टेम अभूर ब्र आया था तो ऐसा इतना भूमा निट अग बहुत चाहते हैं व भानरत का कि अब्रणा को चाहता है ज़ो यहां पर ड़कशन और कहां तो बैठे हुए हैं मेरे सब कौन आया है मतलब मेरे सब कौन है वह भी मैं पर डिखा दो ठीक है तो लेट्सको यहां से यार एंटरिफ जो है हम लोग करें था इस नोग करें है हो गया है ठीक है है जो लेट्स गो तो फ्रेंट बाहर निकलने के बाद हम लोग यार आ चुते हैं प्लेफाउन नंबर एट पे ही यहां पर सब कुछ है और हमारे सामने यार के खड़ी हुई है बनारस नियू डैली के लिए ठीक है और यहां पर एक सिस्टम मैंने दखा कि प अगर आप इसाथ बच्चा है तो पांच इपादे लिए पर आवर आप एसी में बैठ सकते हो ठीक है तो यहां पर देख सकते हो यार जितने पर बनारस में टैंपल्स हैं इनकी जो है पिक्शर लगी है इस इस्टेशन पर यहां पर मतलब यहां पर यहां पर गूंने के जादे तो बंदे नहीं है वासे ट्रेन आती है तो ज्यादा बंदे हो जाते हैं तो यह है फ्रेंट्स वेटिंग हॉल इतना बड़ा वेटिंग वाला अब देख सकते हो यह है वेटिंग हॉल यहां पर और सामने एक तरफ फैंट्स अब देख सकते हो संतर भवान की एक मूर्ट मतलब हो फिक्चर भी लेगी हुए दो तरफ की अग्रती में फोटो लगा हुआ है अब बहुत ही काफी अच्छा लग रहा है और अमेजिंग लग रहा है देखने में बाकि तो यह स्टेशन है मस्ट और फिलाल यार में अभी बाहर चलते हैं और दिखाते हैं आपको यहां का जो है बाहर का नगार एक एक स्टेशन एक प बाकि वह एक टिकट काउंटर ठीक है और बाहर निकलने के बाद कुछ आपको ऐसा नजारा देखने को मिल जाएगा यह है बनारस का इस्टेशन ना की वारारसी का इस्टेशन तो सबसे पहले तो यार हम हमारे तिरेंगे जंडे को खरते हैं सलाम और ऐसा नजारा बाकि सांदार अमेजिंगे बानारस बानारस एंड बानारस नारस की बातिर एक वाक और यहां पहलते हैं और यहां चरी नहीं फीरी आपके बताबर है novella 225 shirt यहां पर फ्रैंस आई लव बनानरस भी लिखा है कास ऐसा गाजीपूर मे Crown obviamente lovely जाले नहीं है इस्टेशन पे मतलब ऐसा ही ग्राउंड में एक गार्डन टाइप का है यहां पर और यह आई लफ बनार्ष लिखा हुआ है तो बड़ा है काफी बड़ा है इतना बड़ा तो नहीं है लेकिन कुछ इस्पेस में अगर ऐसा बन जाए तो इतना मज़ा जाए जो लोग आते ह है घुमते हैं वह उनको अच्छा लगे वैसा तो हमारे गाजीबूर की बात अलग है गाजीबूर में दिल है वह वहां का बात अलग है और कुछ फ्रेंट्स यहां पे पोख्रा टाइप का है क्या ने पोख्रा नहीं है यह कुछ और ही है हुआ है जा रहा है वह आप पता चल देगा कि हम लोग कहां जा रहे है वह उसका भी व्लॉग में आपको अपडेट देता रहूंगा व्लॉग का एंड हाई यह पोख्रा आफ्रेंट्स पोख्रा है आए मिन कैसा यह मस्त लग रहा है मतलब रात के टाइम हमको लगता फ्रे से लगी रहे हैं सो जैसे कि मैंने बताया है और वहां का अपडेट में आपको दूंगा बाकिया मैंने सोचा तो नहीं थे यहां का व्लॉग बनाने का बाट क्या करेंट हम निकले गाजीपुर से साड़े शे बजी की ट्रेंट थी पसेंजर थी बनाराज के लिए बालिया स तो तरे दस बजी करीब दस बजे अब लोग यहां पर आये और अभी हम लोग ट्रेन का इंदिजार कर रहे हैं कासी विश्वनात ट्रेन जो कि यहां से निकलती है देड़ बजे कडी तो बहां अंव लोग यह उसी पर बैठेंगे कड़ा कोई नहीं पैना है तुम पैनोगे क्या पैनोगे बाइब बंदा मेरा कड़ा देखते ही अच्छा लगा तो यह टिकट क्या अभी कांटोर में गया था बड़ टिकट अभी मिल नहीं रहा है ग्यारा बजे के बाद ही टिकट मेरेगा कासिव इसमात का तो यहार हम लोग टिकट लेंगे उसके बाद जो है डेले वजे गाड़ी आएगी यहां लगेगी हम लोग पैठेंगे के बाद चल लेगे ठीक है इतना तो मैं मतलब तीन महिने से जितना फ्रेंट्स बतादू मैं बज़े तो कि वीडियो नहीं आ पा रहे थी जार गंचा लिना जरूरी हमारे गंचा देश की चान सान है यूपी भी भी हर की सान है अगमचा हर जगा जाओ गंचा पहन के जाओ पदा चल जाएंगे वाले हैं अब खास करके घाजी पुर वाले तो मैं बताता था आपको त चार महिने बाद में वीडियो लेकर आता जनमाश्मी का और अब भी में लेकर आयों तो काफी मुझे लगता है कि जब मैं छोड़ देता हूना यार व्लॉक करना तो कुछ आवाज में भी बहुत सारे डिफ्रेंस हो जाते हैं बोलने में भी अजीब सा लगता है और वैसक म कोशिश कर रहा हूं मैं और ही अच्छा व्लॉक बनाने का तो फैंस यार अभी हम लोग दो अंग्रेज जिहां पर जिखे थे टोटली वाइट प्राणी थे एक्दम वाइट एक्दम मतलब उनके सरीर पे नाहीं ध्याग धब्बे कुछ नहीं था तो यार मैंने मैं सब्सक भी आते रहते हैं गूंते रहते हैं बाकि अंदार की साइड़ और बाकित पर स्ट्रेशन पर यहाँ इस इतना है कि अगर मैं कुरा दिताने लगे तो तो बीस पच्छीस मिनट की वीडियो आदे गंट की वीडियो तो बनी जाएगी तो यहां पर कुछ ऐसा है त्वेंस सित्था का जो है यहां पर ध्यान रखा गया है और इस टेशन देखे भी बहुत मुझे मज़ा आया मुझे लगता है कि वरारसी से ज्यादा मुझे कि हम कहां जा रहे हैं और बाकी अगर हम जाएंगे वहां पर तो व्लॉग जरूर बनाएंगे और आप तक पहुचाएंगे ठीक है बाकी यार वीडियो तो नहीं आ पार थी इस विए से मैंने सोच है आट्स की व्लॉग अगर बनाता रहूं तो ठीक है बाकी हमाई साथ पूरी सब्जी और चाय टोस्ट सुबाफ करी लिया था चाय पी लिए टोस्ट खाली आथा पूरी सब्जी खाली भी अब निकल चुके थे और यहां पर एड़टाइसन ज्यादा चल रहा है यार यह सोने टीवी का काव्या एक घजब एक जज़बा एक जुनून इस्टार है 25 सब्टेंबर से मंडे टू फ्राइड़ी साड़े साथ बजे साम में कोई आपको कैसा लगा कमेंट करके जूर बताएगा ठीक है मिलते हैं आप सब्सक्राइब वीडियो में तत्तिक लिए टाटा आप बाई बाई सी यू